जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes में मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं मध्य प्रदेश वनरक्षक एवं जेल प्रहरी संयुक्त परीक्षा का Exam Analysis यानी कि परीक्षा विश्लेषण। ये Exam Analysis 18 जुलाई और 19 जुलाई को हुए एग्जाम्स पर आधारित है। इस Exam Analysis में दोस्तों हम देखेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पिछले दो दिनों हुए पेपर्स में पूछे गए और हमको आगे क्या strategy बनानी चाहिए ताकि हम अपने पेपर में 5 से 10 नंबर का इंप्रूवमेंट कर सकें। साथ ही दोस्तों Hindi, अंग्रेजी, विज्ञान, मैथ और GK के कुछ रियल क्वेश्चन हैं जो इन एग्जाम्स में आए हैं, उनके लिए मैंने Facebook पेज पर एक पोस्ट डाली है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन वो दिए गए हैं, आप वहां पर जाकर उन क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी जाएगी। साथ ही दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जो पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं लाता रहता हूं इसी प्रकार के वीडियोस जो आपके एग्जाम दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं विज्ञान। विज्ञान में दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से तो प्रश्न आ ही रहे हैं, साथ ही साथ दो तीन प्रश्न मृदा जलवायु से भी पूछे जा रहे हैं, यानी कि जो पर्यावरण है, पारिस्थितिक तंत्र है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ रहे हैं। दोस्तों फिजिक्स का लेवल ज्यादा कठिन नहीं है, वन लाइनर्स क्वेश्चन ही आ रहे हैं। जैसा कि समग्र सामाजिक सुरक्षा अधिकारी में क्वेश्चन आए थे जो थोड़े न्यूमेरिकल बेस्ड थे, उस तरीके के क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं, वन लाइनर्स ही ज्यादातर पूछे जा रहे हैं। जैसे कि सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश को आने में कितना समय लगता है, और इसी तरीके के सरल सरल वन लाइनर्स क्वेश्चन आ रहे हैं। बॉल बेयरिंग का काम क्या होता है, इस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जो ज्यादातर एग्जाम में रिपीट नहीं होते हैं, तो ये आप बेसिक बेसिक पढ़ लीजिए, सारे चैप्टर्स का थोड़ा थोड़ा तो हो जाएगा। बायोलॉजी में दोस्तों क्वेश्चंस जो ज्यादातर क्वेश्चंस कोशिका विज्ञान से ही आ रहे हैं, जो कि पहला चैप्टर है, तो ये शुरुआती पेपर है तो थोड़ा थोड़ा स्टैंडर्ड आगे शायद बढ़ता रहे, लेकिन आप कोशिका विज्ञान वाला पहला चैप्टर अच्छे से पढ़ लीजिए क्योंकि उसके काफी क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे गोल्जी काई का काम क्या है, लाइसोसोम का काम क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन। केमिस्ट्री में दोस्तों अलग अलग अभी तक जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो अम्ल और क्षार के कार्यों से संबंधित आ रहे हैं कि एच सी एल का इस अभिक्रिया में क्या काम होता है, इस अभिक्रिया में क्या काम होता है। तो दोस्तों केमिस्ट्री के लिए भी मैं यही कहूंगा कि जो मेन मेन रिएक्शंस हैं बड़ी बड़ी, उनको आप देख लीजिएगा तो वो हाई लेवल के क्वेश्चन हो जाएंगे, और जो कुछ सिंपल क्वेश्चन है वो बिल्कुल ही सिंपल है, अलग-अलग अम्ल क्षारों और केमिकल कंपोनेंट के काम क्या क्या होते हैं, उनके रासायनिक नाम क्या होते हैं, इस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। अब आते हैं दोस्तों English पर। English कई स्टूडेंट्स के लिए समस्या का विषय है।
English को दोस्तों मैं दो पार्ट में विभाजित कर रहा हूं, एक तो English Grammar और दूसरा वोकेबलरी। ठीक है दोस्तों, वोकेब से 10 से 12 क्वेश्चन आ रहे हैं और ग्रामर से 8 से 10 क्वेश्चन आ रहे हैं। अभी तक दोस्तों केवल एक शिफ्ट में अनसीन पैसेज पूछा गया था, उसके बाद किसी भी शिफ्ट में अनसीन पैसेज नहीं पूछा गया। तो आप कम ही उम्मीद करें कि आपके पेपर में भी अनसीन पैसेज आएगा। वोकेब के पोर्शन में दोस्तों one word substitution, idiom phrases, antonym synonym तो पूछे ही जा रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों स्पेलिंग करेक्शन के क्वेश्चन भी काफी आ रहे हैं। एक पेपर में तो स्पेलिंग करेक्शन के 5 क्वेश्चन आए थे और बाकी के पेपर्स में 2 या 3 क्वेश्चन तो स्पेलिंग करेक्शन के आ ही रहे हैं। तो दोस्तों स्पेलिंग करेक्शन एक नया विषय है और इस पर मैं जल्दी जल्द ही मतलब कल तक एक वीडियो लेक्चर डाल दूंगा, तो वो आप जरूर देखकर जाइएगा, शायद इससे आपको कुछ ना कुछ तो फायदा होगा ही। ठीक है दोस्तों, English Grammar में जो पूछा जा रहा है वो Error Detection, fill in the blanks और Sentence Improvement, इनसे पूछा जा रहा है। तो इसके लिए जो मैंने 10 वीडियो लेक्चर बनाए थे Error Detection या Sentence Improvement के लिए, तो वो आप देख के जाइए, उतना पर्याप्त रहेगा, उतने में आप पूरा ग्रामर कराओगे। दोस्तों अंग्रेजी ज्यादा कठिन नहीं आ रही है, जिसकी वोकेब ठीक ठाक है वो आराम से यहां पर 17 से 18 नंबर लेके आ रहा है। अब आते हैं दोस्तों Hindi के पोर्शन पर। Hindi में भी वोकेब पोर्शन से क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, साथ ही साथ ग्रामर से तो काफी कम आ रहा है, यानी संधि, समास और रस, छंद, अलंकार, इनसे प्रश्न लिमिटेड हैं, 5 या 6 प्रश्न। तो दोस्तों जो प्रश्न ज्यादातर आ रहे हैं वो आपके तत्सम, तद्भव, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विलोम शब्द, इनसे ज्यादा प्रश्न आ रहे हैं। तो इनको आप एक बार जो कठिन कठिन विलोम शब्द हैं, कठिन कठिन पर्यायवाची हैं, उनको देख के जाइए। उपसर्ग और प्रत्ययों को भी देख के जाइए, ये भी इतने सरल आप मत समझिए। साथ ही साथ दोस्तों मध्य प्रदेश से जितने भी पत्र पत्रिका अभी तक निकले हैं, उनके संपादक जो मध्य प्रदेश से हैं उनको भी याद कर लीजिए, क्योंकि जो Hindi साहित्य का इतिहास पूछा जा रहा है वह केवल और केवल मध्य प्रदेश से रिलेटेड पूछा जा रहा है। जो मध्य प्रदेश के कवि हैं वो कहां से संबंध रखते हैं, किस जिले से संबंध रखते हैं, इस प्रकार के प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। तो जो मध्य प्रदेश Hindi साहित्य का इतिहास है इसको अच्छे से कर लीजिए और वोकेब पोर्शन में आप उपसर्ग, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव कठिन कठिन वाले देख लीजिए, विलोम शब्द भी कठिन वाले आप देख लीजिए। तो दोस्तों अगर आपके 15 से 17 नंबर Hindi में आ रहे हैं तो इसको हम वेरी गुड स्कोर बोलेंगे, क्योंकि इतना पर्याप्त है, 2-4 नंबर तो ऊपर नीचे हो ही जा रहे हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छी वोकेब पूछी जा रही है Hindi में। अब आते हैं दोस्तों गणित पर। गणित जैसा कि सोच रहे थे कि काफी कठिन हो सकता है, लेकिन बिल्कुल सरल आ रहा है। हर चैप्टर से एक एक क्वेश्चन आ रहे हैं, चाहे आपका एडवांस हो वहां से भी एक एक क्वेश्चन आ रहा है कि निर्देशांक ज्यामिति से भी एक क्वेश्चन, क्रमचय संचय से भी एक, प्रायिकता से भी एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन, ठीक है। इसी तरीके से जो लाभ हानि है और ब्याज हैं, इन सभी चैप्टर से सरलीकरण यानी हर चैप्टर से एक एक दो दो क्वेश्चन आ रहे हैं। और दोस्तों कुछ आठ दस क्वेश्चन मैंने Facebook पोस्ट पर भी डाले हैं, तो नीचे लिंक दी है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप हमारे फेसबुक पेज पर जाइएगा, वहां पर पोस्ट डली हुई है, उसमें कुछ दस बारह क्वेश्चन जो अलग अलग शिफ्ट में पूछे गए हैं वो दिए गए हैं, तो वहां से आपको आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो यहाँ मैथ अगर आपका ठीक ठाक है तो आप आराम से बीस में से बीस नंबर ला सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों GK के पोर्शन पर। GK का पोर्शन बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए समस्या का विषय बना हुआ है। दोस्तों GK में केवल और केवल मध्य प्रदेश से रिलेटेड GK ही पूछी जा रही है, केवल और केवल एमपी GK पूछी जा रही है। तो आप सबसे पहले तो क्या है, दो तीन दिन में एमपी को अच्छे से पढ़ लीजिए। एमपी से रिलेटेड ही करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है, एमपी से रिलेटेड जो बड़े-बड़े व्यक्ति हैं उनके गृह जिले पूछे जा रहे हैं, या फिर उनके बारे में पूछा जा रहा है कि वो किस जिले से संबंधित है, किस खेल से संबंधित है, किस काम से संबंधित है, इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। या फिर एमपी में जो बड़े-बड़े टूर्नामेंट कभी किसी टाइम पे हुए हों उनके बारे में पूछा जा रहा है, या फिर किसी बड़े-बड़े टूर्नामेंट में एमपी कब विजेता या उप विजेता रहा है, इस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो लगभग बीस से पच्चीस क्वेश्चन मैं अपनी Facebook पोस्ट में मैंने डाले हैं, तो वहां पर जाकर आप उनको देख सकते हैं। और दोस्तों जैसा कि एग्जाम का पैटर्न रहता है, हमेशा एक तरीके का क्वेश्चन अगर एक एग्जाम में पूछा जाता है तो उसी तरीके से या फिर उससे थोड़ा सा आगे बढ़ के क्वेश्चन अगले, अगले पेपर में आता है। तो ये जो क्वेश्चन है, इन क्वेश्चंस को देखकर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या पढ़ना है। जैसे कि मान लीजिए रणजी में मध्य प्रदेश कब उपविजेता रहा, यह प्रश्न पूछा गया, तो हमको क्या देख लेना है, पूरा रणजी के बारे में देख लेना है कि मध्य प्रदेश ने कब मेजबानी करी, क्या क्या, इस तरीके के क्वेश्चन हो सकते हैं। या फिर मध्य प्रदेश से रिलेटेड जितने भी क्रिकेट खिलाड़ी हैं उनके बारे में देख लीजिए कि वो किस किस जिले से संबंधित हैं, और भी चीजें ये हम देख सकते हैं। तो इसी तरीके से खेल से भी आ रहे हैं मध्य प्रदेश में, यानी मध्य प्रदेश के हर पोर्शन से क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो अगर आपके पेपर में दो या तीन दिन है तो आप बहुत अच्छे से एमपी को कर सकते हैं, और जो क्वेश्चन Facebook पोस्ट पर आपको मिलेंगे उन्हीं से रिलेट कर करके जो आ रहे हैं वो चीजें आप पढ़ लीजिए। तो दोस्तों ये Exam Analysis आपको कैसा लगा? अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए कहिए। और अगर आपका पेपर हो चुका है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कैसा आपका पेपर रहा, क्या-क्या क्वेश्चंस रहे, ये जरूर बताइए, ताकि दूसरे स्टूडेंट्स को इससे मदद मिले। या फिर आगे भी आपके जो भी पेपर होने वाले हैं उनके बारे में भी आप जैसा भी एग्जाम रहे आपका वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि आगे के Exam Analysis में मुझे मदद मिल सके। धन्यवाद, जय माता दी।